Hello civilians, once again you are welcome to my YouTube channel civil site execution. Friends, आज हम बात करने जा रहे हैं Combined Footing की। लास्ट वीडियो मैंने आइसोलेटेड फुटिंग के बारे में आपको डिटेल बताया था, ठीक है। तो अभी सबसे पहले हम Combined Footing के बारे में जान लेते हैं, ये क्या होता है और क्यों यूज करते हैं। जैसा कि नाम से ही पता है, Combined Footing यानी कि इसमें कॉम्बिनेशन होगा किसका, कॉलम का। एक से ज्यादा, एक कॉलम होगा तो वो तो फिर इंडिविजुअल हो गया। अगर एक से ज्यादा कॉलम है तो उसको हम क्या बोलेंगे, Combined Footing. अब एक से ज्यादा कॉलम है तो मैट फुटिंग भी हो सकता है, लेकिन अगर कॉलम एक लाइन में है, ठीक है, एक लाइन में है तो उसको हम बोलेंगे Combined Footing, ठीक है। ये तो हो गया हमारा Combined Footing. अब Combined Footing यूज क्यों करते हैं, ये तीन केसों में यूज किया जाता है, ठीक है। सबसे पहला केस, अगर हमारा स्ट्रक्चर का कॉलम बिल्कुल आउटर पे आ रहा, यानी कि बाउंड्री पे स्ट्रक्चर के, ठीक है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, Combined Footing यूज करेंगे इस कॉलम को बाइंड करने के लिए, ठीक है। स्ट्रक्चर से बाहर अगर जा रहा, बाउंड्री पे है, तो हम उसको बांध के रखने के लिए स्ट्रक्चर से Combined Footing का यूज करेंगे, ठीक है। दूसरा केस क्या होगा, दूसरा केस ये होगा, अगर हमारा कॉलम का फुटिंग, अगर इंडिविजुअल कॉलम का फुटिंग आपस में ओवरलैप कर रहा, ठीक है, तो उस केस में हम क्या करेंगे, ओवरलैप करना है तो एक ही हो जाएगा, ठीक है। तो उस केस में हम जो डिजाइन करेंगे वो करेंगे Combined Footing के अकॉर्डिंग, ना कि इंडिविजुअल फुटिंग के अकॉर्डिंग, ठीक है। मैं बताऊंगा डिफरेंस क्या है दोनों के रेनफोर्समेंट में। ये जो हमारा Combined Footing होता है वो एज ए बीम एक्ट करता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कॉलम यहाँ पे है हमारा, दूसरा कॉलम यहाँ पे है, ठीक है। अब ये एलिवेशन का पार्ट देखिए, ये पूरा ये आपको कैसा लग रहा है, ये एज ए बीम दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, ये वाला एलिवेशन का पार्ट देखिए, ठीक है। तो ये एज ए बीम एक्ट करता है, तो इसकी जो रेनफोर्सिंग होगी, ठीक है, इसमें जो सरिया लगेगा वो बीम को कंसीडर करके ही लगेगा, ठीक, ये बात समझ में आ गई। तो तीसरा केस क्या होता है हमारा Combined Footing यूज करने का, अगर सॉइल की बियरिंग कैपेसिटी अच्छी नहीं है तो अगर हम आइसोलेटेड फुटिंग यूज करेंगे वो तो अंदर घुस जाएगा, ठीक है, तो स्ट्रक्चर के फेल होने के चांसेस ज्यादा होंगे। तो अगर हम उसकी जगह Combined Footing यूज करें तो उसका जो सरफेस एरिया है, जो सॉइल के कॉन्टेक्ट में आ रहा है, जो लोड को ट्रांसफर करेगा किसको, सॉइल को, वो कॉन्टेक्ट एरिया बढ़ जाता है। कॉन्टेक्ट एरिया बढ़ने से जो हमारा पंचिंग शेयर आता है वो रिड्यूस हो जाता है। पंचिंग शेयर क्या होता है, एक आप सुई ले लीजिए नुकीला, ठीक है, और उसके साथ एक आप कुछ और ले लीजिए जिस जो नुकीला ना हो, दोनों को मिट्टी में घुसाइए, ठीक है, तो जो सुई है हमारी वो आसानी से घुस जाएगी, लेकिन जिसका जो नुकीला नहीं है उस पर ज्यादा प्रेशर आपको देना पड़ेगा, उसको सेम अगर डेप्थ में ले जाना है जितना कि हमारा सुई गया, तो ठीक है। ये हमारा होता है कि पंचिंग शेयर, अगर नुकीला होगा तो आसानी से घुस जाएगा जमीन में, अगर बियरिंग कैपेसिटी अच्छी नहीं है तो अगर सिंगल कॉलम का फुटिंग है तो वो ज्यादा चांस है घुस जाए अंदर, बशर्ते कि अगर हमारा Combined Footing है, Combined Footing हमारा एरिया एक्स्ट्रा हो जाता है, बढ़ जाता है, तो जो हमारा शेयर पंचिंग शेयर आएगा, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो इस पे हमें क्या है, ये ज्यादा लोड बियर कर लेगा।
ठीक, तो एक तो ये रीजन हो गया। तो ये जो तीन मेन रीजन है हमारा Combined Footing का यूज करने का। और जो मैंने बता ही दिया एक चीज आपको कि एज ए बीम एक्ट करेगा तो इसकी जो रेनफोर्सिंग होगी, यानी कि जो इसमें सरिया लगेगा वो हम बीम को कंसिडर करके करेंगे। ठीक, यहां तक चीज क्लियर हो गई। बाकी सारी चीजें जो मैंने बताई थी आइसोलेटेड फुटिंग के लिए, इसका कवर टॉप से 50 से 75 होगा, बॉटम से 50 से 75 होगा। इसमें जो हम पीसीसी करेंगे, ठीक है, यहाँ पे पीसीसी करनी पड़ेगी कि नहीं करनी पड़ेगी? करनी पड़ेगी ना, वो 80 से 100 mm का होगा, ठीक है। तो जनरली जो हम क्या है 100 mm ही लेके चलते हैं पीसीसी, ठीक है। उसके नीचे हमारा सॉइल का कॉम्पैक्शन प्रॉपर होना चाहिए, ड्रेसिंग। तो वो सारी चीजें जो मैंने बताई थी लास्ट वीडियो में आइसोलेटेड फुटिंग के केस में, वो सारी चीजें यहाँ पे यूज होने वाली है। अब जो आउटर का कॉलम होगा, ठीक है, हमारा जो यहाँ पे देखिए ये हमारा आउटर का कॉलम है, ठीक है। इसमें डायगोनल प्लेन पे, इस वाले प्लेन पे, ठीक है, इस वाले प्लेन पे फेलियर होने का चांस ज्यादा रहता है, यानी कि ये स्ट्रक्चर हमारा अगर फेल होगा कॉलम तो ये ऐसे ही फेल होगा इस प्लेन में जो ये दिख रहा है, ठीक है। तो इसके लिए इसको बचाना है ना हमें, इसको फेल तो होने नहीं देना है। इसको बचाने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक यू शेप का सरिया दे देते हैं। ये वाला सरिया ये यू शेप में यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा क्योंकि हम साइड व्यू में देख रहे हैं, तो इसके जो पीछे इसका यू बन के जाएगा वो सरिया नहीं दिख रहा है। अगर इसका टॉप व्यू देखोगे इस सरिया का ऊपर से देखोगे तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे देखिए ये ऐसे ऐसे यू बना हुआ दिखेगा, ठीक है। और ये कॉलम का सरिया हमारा हो जाएगा, ये जो सरिया जा रहा है ये कॉलम का सरिया, तो ये यू शेप में हमें देना पड़ता है यहाँ पे, ठीक है। ये अंदर एलडी दे दीजिए आप पूरा, यहाँ से लेके यहाँ तक का एलडी, तो ये क्या है बाइंड हो जाएगा, बंध जाएगा। यहाँ पे जो क्रैक आ रहा है, यहाँ पे सरिया आ गया, ये क्रैक को बढ़ने नहीं देगा, ठीक है, ये फेल नहीं होने देगा स्ट्रक्चर को, यानी कॉलम को। ये बात क्लियर। और जब हमारा कॉलम कुछ इस तरीके से हो, ठीक है, तो एज ए बीम तो इसमें भी हमें रेनफोर्सिंग करनी है, ठीक है। बस ये एक्स्ट्रा आपको यू बार दे के चलना है यहाँ पे, ठीक है, इसमें एक्स्ट्रा you बार दे के चलना है। बाकी इसका भी जो रेनफोर्समेंट होगा आगे का पूरा डिटेल वो एज ए बीम कंसिडर करके ही हम करेंगे, ठीक है। और कवर को 50 से 75 मेंटेन करके चलेंगे। साइड कवर अपना कितना लेके चलेंगे, 75 mm मिनिमम लेके चलेंगे, ठीक है। और minimum dia of reinforcement bar हमारा 10 mm ही रहेगा, उससे कम हम लेके नहीं चलेंगे फुटिंग के केस में, ठीक। जो इसका प्लान होगा, ठीक है, वो भी आइसोलेटेड फुटिंग की तरह ही होगा, कुछ इस तरीके से। देखिए यहाँ पे ये हमारा पहले वाले का प्लान है जो आउटर कॉलम जा रहा बिल्कुल बाहर बाउंड्री पे स्ट्रक्चर के, तो दूसरा ये है हमारा, ठीक है। तो चलिए अभी रेनफोर्समेंट को हम समझ लेते हैं कैसे क्या करना है। इसमें देखिए एक सरिया तो टॉप में ये सीधा जाएगा, ठीक है। ये कितने डाया का होगा वो डिपेंड करेगा स्ट्रक्चर पे, ठीक है, स्ट्रक्चर पे कितना लोड आ रहा है वो सब आपको ड्राइंग में मिलेगा। ये सारी चीजें आपको ऑटोमेटिक ड्राइंग में मिल जाएंगी, ठीक है। बस मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको पहले से आइडिया होना चाहिए कि क्या क्या चीजें होती हैं, ताकि आप एग्जीक्यूशन कराओ तो आपके दिमाग में पहले से हो कि ये सारी चीजें होती हैं, ठीक है। एक होता है माइंड मेकअप, अगर माइंड मेकअप आपका पहले से है तो काम करने में आसानी हो जाती है बहुत ज्यादा। अगर आपका माइंड मेकअप ही नहीं है तो आपको क्या है, डर लगेगा कि हमें कैसे करना है। तो आप ऐसा करिए, इसको प्रैक्टिस में ले लीजिए, अभी से प्रैक्टिस करिए इसको बना के, ठीक है। इसका बीबीएस बनाइए, आप कोई भी डायमेंशन ले लीजिए, इसमें मैंने कोई डायमेंशन नहीं दिया। मान लीजिए एल है टोटल लेंथ, विड्थ इसकी बी है, ठीक है। तो ये सारा आप लेके एक कैलकुलेशन बनाइए, एक बीबीएस खुद से बनाइए, ठीक। ये टॉप का सरिया जैसे बीम में होता है ऐसे इसमें भी हो जाएगा। इसमें एल दे दीजिए, ठीक है, 150 का मिनिमम एल तो दे ही दीजिए 10D, ठीक है, एल दे दीजिए। उसके बाद एक एक्स्ट्रा हो रहा है टॉप का, ये एक्स्ट्रा सरिया है, ठीक है। टॉप में एक्स्ट्रा देंगे, बॉटम में नहीं देते, ठीक। एक बॉटम में सरिया रहेगा अपना, एक कुछ इस तरीके का शेप में बनेगा ट्रेपोजॉइडल, ठीक है, ट्रेपोजॉइडल शेप में बनेगा और नीचे इधर एल लग जाएगा। एल कितना होगा, पूरा एंड तक जाएगा, जहां तक ये सरिया जाएगा बॉटम का, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और ये कहाँ पे आएगा इसका स्लोप, इस कॉलम के फेस के आसपास ही रहेगा, ठीक। तो ये हो गया हमारा इसका रेनफोर्समेंट, ठीक। अब इसमें ये रिंग है हमारे जो दिख रहा है ना, ये अगर ये डॉटेड है, कहीं भी ये डॉटेड दिखे ऐसे, ठीक है, इस तरीके से, तो कहने का मतलब है यहाँ पे 90 का बेंड है। तो वो सारी चीजें मैं बताऊंगा, ड्राइंग कैसे रीड करते हैं वो वाला वीडियो मैं बनाऊंगा, ठीक है, कुछ ही दिनों में स्टार्ट करने वाला हूँ, ड्राइंग को कैसे रीड करें, ठीक है। तो उसमें मैं सारा डिटेल बताऊंगा कि पॉइंट का क्या मतलब है, ठीक है, कहीं पे बेंड आ रहा, कैसे आ रहा, कैसे हम उसको पढ़ेंगे रेनफोर्समेंट बार को, ठीक। तो वो सारी चीजें मैं उसमें बताने वाला हूँ। तो अभी के लिए ये समझ लीजिए, अगर ऐसे डॉटेड है तो कहने का मतलब है ये 90 पे यहाँ पे बेंड है, ये हमारा क्या बन रहा है, रिंग बन रहा है कुछ इस तरीके से, ठीक है, ऐसे रिंग बनेगा और उसमें वो हुक लग जाएगा यहाँ पे। अगर इसमें इसका सेक्शन ए काट के दिखाऊं आपको तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे देखिए ये सेक्शन है, ठीक, ये सेक्शन ए है, ये जो दिख रहा है ना ये वाली लेंथ, ये इसकी विड्थ है, किसकी, फुटिंग की, ठीक। और जो मैंने यहाँ पे बी लिख दिया था, ये हाइट मान लीजिए आप इसको, ये एच है, ठीक है, बी ना हो गया एच, जो यहाँ से इधर सीधे इसके अंदर जाओ, ठीक है, वो वाली जो लेंथ मिलेगी हमारी, वो हमारी विड्थ होगी। तो विड्थ हमारा ये है, ठीक है, ये बी में दे देता हूँ इसको, ठीक, ये बी। तो सेक्शन ए में कुछ इस तरीके से हमें दिखेगा, जो सेक्शन ए हमने काटा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे देखिए जब भी हम सेक्शन काटेंगे ऐसे काटेंगे ना, अगर यहाँ से यहाँ काट रहे हैं तो आपको इधर से देखना है, ठीक है, ठीक है, सिंपल सी बात है। अगर ऐसे काटता मैं तो आपको इधर से देखना होता, ठीक, उसके 90 पे आपको देखना होता सेक्शन को समझने के लिए। अगर आप इधर से देखोगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, ये तो बॉटम का सरिया दिख रहा है, ठीक है, और ये जो डॉटेड दिख रहा है ये रिंग का है, ठीक है, या फिर इसमें एक्स्ट्रा सरिया भी जो गया हुआ है वो दिखा रहा है, इसमें शो हो रहा, ठीक। ये डॉटेड जो दिख रहा है वो कौन सा सरिया है, यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखिए, ये वाला, ये जो सरिया जा रहा है ना, ये वाला सरिया है, ठीक।
और ये जो डॉटेड दिख रहा है ये वाला, ये टॉप के सरिये है, ये वाला, एक तो ये है, एक तो ये है, ठीक है। ये वाला सरिया दिख रहा है हमें यहाँ पे, ये डॉटेड में। जब आप इधर से देखोगे, किधर से, इधर से, ठीक है, बीम बन जाता है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। इसमें मैं ज्यादा और डिटेल में नहीं जा रहा क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाता है और वीडियो पूरा कोई देखता है नहीं। तो बीम का रेनफोर्समेंट कैसे करते हैं उसके लिए मैंने एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है बीम रेनफोर्समेंट का, ठीक है। वहां पे आप उस वीडियो को जाके देखिए, आपको पूरा डिटेल समझ में आ जाएगा कि रिंग की स्पेसिंग तक मैंने उसमें बता रखी है, रिंग की स्पेसिंग कितनी होती है और कहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, कितना छोड़ के स्टार्ट करते हैं, वो सारी डिटेल मैंने आपको बता रखी है, ठीक है। L/3 या जो भी है वो कैसे हम इसकी स्पेसिंग प्रोवाइड करते हैं, वो सारा डिटेल मैंने उस बीम वाले BBS में सब बता रखा है, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई आपको, Combined Footing क्या होता है, कहाँ पे यूज करते हैं, क्यों करते हैं, इसका रेनफोर्समेंट डिटेल कैसे करते हैं, जो इसका रेनफोर्समेंट डिटेलिंग करते हैं वो एज ए बीम कंसिडर करके करते हैं। तो ये सारी चीजें अगर आपको पहले से पता हो जाती ना, तो जो साइट पर ड्राइंग होती है वो आपको रीड करने में बहुत आसानी हो जाती है। तो गाइस इसमें मैं और ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा, इसमें कुछ था भी नहीं। इसके अलावा जो भी सारी चीजें हैं, पीसीसी, कवर, ठीक है, कॉलम का रेनफोर्समेंट कैसे देना है, 300 का एल देना है कि नहीं देना है, कितना देना है, वो सारी चीजें मैंने पिछली वीडियो में बताया था, वो सारी चीजें इसमें भी यूज होनी है। बस इसमें एक चीज आपको ध्यान रखना है, जो हमारे आउटर का कॉलम होगा, ठीक है, बाउंड्री पे आएगा, उसका जो एल लगेगा कॉलम का वो अंदर की तरफ ही लगेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे ये दे रखा, क्योंकि इधर तो स्पेस ही नहीं है, तो इसके सारे एल इधर की तरफ आएंगे, और इसी की वजह से तो ये इधर को फेल होता है, इधर को, इस तरफ के तो एल है नहीं, ठीक है, इधर तो एल मिल नहीं रहा कि ये एल सपोर्ट करे इस सरिये को, कॉलम को, क्योंकि एल इधर मिल नहीं रहा तो इसका सपोर्ट इधर से नहीं मिलेगा, ठीक है, तो इस वजह से ये इधर को फेल होगा, ठीक है, इसीलिए डायगोनली इस वाले प्लेन में जाके फेल होगा। तो इसी के लिए हमने क्या you provide करते हैं इसको बांध के रखने के लिए। ये रीजन समझ में आ गया क्यों करते हैं यू, क्योंकि यहाँ जो इसका एल लग रहा है वो सारे अंदर की तरफ लग रहे हैं, तो टांग इसकी सारी इधर चली जा रही है, इधर तो है नहीं, तो इधर को भागेगा नहीं, फेल होगा ना, तो उसी को काउंटर करने के लिए हम इसमें you provide करते हैं। ये चीज क्लियर। बाकी सारी चीजें आपको A to Z जो पिछले वीडियो मैंने बताया था आइसोलेटेड फुटिंग में, सब कुछ इसमें वही रहने वाला है, ठीक है गाइज। तो ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूं। Again I will request you guys, अगर आपको वीडियो हमारी पसंद आती है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। साथ के साथ अगर बेल आइकन आप दबा सको तो उसको जरूर दबाइएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, क्योंकि मैं अभी स्टार्टिंग से चल रहा हूँ, बिल्कुल बेस से, ठीक है। अगर आप नए हो, फ्रेशर हो, तो आपको बहुत आसानी होगी ये सारी चीजें सीखने में और साइट पे जाके एग्जीक्यूट करने में।
एक और चीज मैं लेके आने वाला हूं, आज से ही स्टार्ट करूंगा, आज वीडियो बनाऊंगा उस पर एक मैं, हो सकता है कि कल डालूं, job के रिगार्डिंग, ठीक है। फ्रेशर्स को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है job पाने में, तो मेरे पास कुछ अच्छे ट्रिक हैं, 3 ट्रिक हैं, बहुत ही बेहतरीन ट्रिक हैं जो आजमाए हुए हैं, ठीक है, जो प्रैक्टिकल हैं। अगर आप वो फॉलो करते हो तो आपको job मिलने में ज्यादा से ज्यादा 15 दिन लगने हैं। अगर वो तीनों ही ट्रिक आप फॉलो कर लेते हो प्रॉपर चैनल से, जैसे मैं बताऊं, अगर आप वैसे वैसे कर लेते हो, ठीक है। मैंने कई लोगों को बताया था, मेरे कई सारे जूनियर हैं, अभी भी एक बंदे का परसों फोन आया कि सर आपने जो बताया तो मैंने वैसे किया, मेरी job लग गई, ठीक है। गारंटी कोई नहीं लूंगा मैं, लेकिन अगर आप प्रोसेस फॉलो करोगे तो ये जरूर कह सकता हूँ 100% आपकी job लग जाएगी, ठीक है। बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है फ्रेशर्स को, मैंने भी पूरे 1 साल फेस किया था, दोस्तों को, रिश्तेदारों को, सबको फोन करके परेशान हो गया था, लेकिन लगा नहीं, किसी ने नहीं लगवाया और कोई आपका भी नहीं लगवाएगा, ये मैं बता रहा हूँ। आपको कोशिश करनी है, खुद करनी है। तो उसके लिए मैं आज वीडियो जरूर बनाऊंगा एक, उसको शायद कल अपलोड करूं या परसों करूं। तो गाइज आप क्या कीजिए, लाइक कीजिए जरूर हमारे चैनल को और शेयर कीजिए, जिससे और लोगों को इसका बेनिफिट मिलता रहे। Thank you.